Hello and welcome back, मैं मधु और आज का टॉपिक है poem thepulley by George Herbert. George Herbert, इनका बर्थ हुआ था थर्ड अप्रैल 1593 को यूनाइटेड किंगडम में। इनकी डेथ हुई थी फर्स्ट मार्च 1633 को यूनाइटेड किंगडम में।
ये वेल्श बॉर्न थे, ये पोएट थे।
ऑरेटर और प्रीस्ट थे। ये एक मेटाफिजिकल पोएट थे। ओके, तो पोएम स्टार्ट करते हैं। When God at first made man, having a glass of blessing standing by. ये पोएम थोड़ी सी रिलीजियस टाइप की है, तो मतलब पोएट इसमें कहते हैं कि जब गॉड ने पहली बार इंसान को बनाया और उनके पास ग्लास था, ब्लेसिंग्स का ग्लास था। Let us, said he, pour on him all we can. Pour का मीनिंग क्या होता है? Flow rapidly in a steady stream, एक तरीके से उड़ेल देना।
गॉड ने सोचा जो मैंने ह्यूमंस को बनाया है, जिन क्रीचर्स को मैंने बनाया है, उनको मैं ये ब्लेसिंग्स देता हूँ।
ह्यूमंस पे उड़ेल देते हैं। Let the world's riches which dispersed lie contract into a span. Dispersed का मीन्स क्या होता है? डिस्ट्रीब्यूट और स्प्रेड ओवर अ वाइड एरिया, तितर बितर करना। स्पैन मीन्स अवधि।
गॉड ने सोचा क्यों ना वर्ल्ड्स को समृद्ध कर दिया जाए, सारी तरीके की वेल्थ वर्ल्ड को दे दी जाए।
आगे की लाइन में ये चीज़ और क्लियर होगी। So strength first made a way, then beauty flowed, then wisdom, honour, pleasure. पहले गॉड ने स्ट्रेंथ दिया, then beauty, then wisdom, honour, फिर प्लेजर। गॉड ह्यूमंस को बना रहे थे तो उनके पास एक ग्लास था, उस ग्लास में उनके पास बहुत सारी ब्लेसिंग्स थी। तो उन्होंने ये सोचा कि जो मैं ह्यूमंस को बना रहा हूँ उनको मैं ब्लेसिंग्स दे दूँ।
पहले गॉड ने स्ट्रेंथ दी, ये स्ट्रेंथ फिजिकल स्ट्रेंथ भी है और जो सहने की शक्ति है वो भी एक स्ट्रेंथ ही है।
फिर ब्यूटी दी। ऑब्वियस सी बात है, नॉर्मल ह्यूमन बीइंग को ब्यूटीफुल चीज़ें अच्छी लगती है, नेचर अच्छा लगता है, जहाँ पे सुंदर पेड़ पौधे, नदी, ये सब चीज़ें अच्छी लगती हैं हमें। फिर विजडम, बुद्धिमत्ता दी। फिर ऑनर, हर किसी को ऑनर चाहिए, हर किसी को बड़ी पोजीशन चाहिए। फिर प्लेजर, प्लेजर मीन्स जो हम लोग फाइव सेंसेस से महसूस करते हैं, जैसे हमें खाना टेस्टी लगता है, परफ्यूम की स्मेल अच्छी लगती है, और भी अदर बाकी senses. When almost all was out, God made a stay, perceiving that alone of all his treasure rest in the bottom lay. Perceiving means समझना। गॉड ने अपनी ऑलमोस्ट सारे ट्रेजर्स दे दिए, फिर रुके और समझे कि सारे ट्रेजर्स तो चले गए, बट एक चीज़ बॉटम में अभी भी है, अभी भी रेस्ट इन द बॉटम ले, अभी रेस्ट ज्वेल बचा है। रेस्ट मतलब क्या होता है? सुख चैन। सारे ज्वेल तो दे दिए उन्होंने, सारे चीज़ें ब्लेसिंग्स दे दी, पर सुख चैन नहीं दिया भगवान ने ह्यूमंस को। For if I should, said he, Bestow this jewel also on my creature. Bestow का मतलब प्रदान करना। गॉड सोचते हैं कि अगर मैंने ये, ये जो लास्ट ज्वेल है, अगर मैंने इसको भी अपने क्रिएचर्स को, ह्यूमंस को प्रदान कर दिया तो क्या होगा? He would adore my gifts instead of me and rest in nature, not the God of nature, so both should losers be. अगर ये जो लास्ट ज्वेल है अगर ये दे दिया तो जो ह्यूमंस हैं वो गॉड की तरफ ध्यान नहीं देंगे, वो उनके जो गिफ्ट्स हैं, जो उनके ट्रेजर्स हैं, उनमें ही लगे रहेंगे, तो भगवान को कहाँ से पूछेंगे? वो लोग नेचर में रेस्ट करेंगे, गॉड ऑफ नेचर में रेस्ट नहीं करेंगे। तो यहाँ पे जो बोथ लूजर्स होंगे, एक तरीके से गॉड भी लूजर होंगे और ह्यूमंस भी लूजर होंगे। Yet let him keep the rest but keep them with ripening restlessness. Ripening means, ripen means होता है विलाप करना। अब गॉड जो है वो कह रहे हैं कि सारे ज्वेल्स तो मैं दे दूंगा, सारे ब्लेसिंग्स दे दूंगा, बट ये आखिरी ब्लेसिंग्स नहीं दूंगा। ये जो रेस्ट है, ये जो सुख चैन है, जो संतोष है, वो मैं ह्यूमंस को नहीं दूंगा। ये जो रेस्टलेसनेस है, थकाने वाली बेचैनी है, ये उनके पास रहेगी, उनको कभी भी रेस्ट नहीं मिलेगा। Let him be rich and weary that at least if goodness led him not, yet weariness may toss him to my breast. Weary का मतलब थकना। गॉड कहते हैं कि ह्यूमंस को रिच रहने दो पर थका हुआ भी रहने दो। अगर ह्यूमंस अपने दिल से, अपने दिल की अच्छाई से मेरे पास नहीं आएंगे तो सब ये थक हार के तो मेरे पास आएंगे ही आएंगे। मतलब गॉड ने कोई ऑप्शन छोड़ा ही नहीं ह्यूमंस के पास। किसी न किसी सूरत में ह्यूमंस को गॉड के पास जाना ही पड़ेगा, उनकी शरण में जाना ही पड़ेगा, दिल की अच्छाई से नहीं तो अपनी मन की शांति के लिए। अब बहुत सारे, इतने सारे अमीर लोग होते हैं, बहुत पैसे होते हैं इनके पास, पर वो स्पिरिचुअल लाइफ को भी जीना चाहते हैं। तो वही है, अगर इंसान बहुत थोड़े में खुश रहना सीखता तो अभी भी हम लोग स्टोन एज में ही होते। कुछ एक्स्ट्रा पाने और कुछ एक्स्ट्रा करने की ही सोच से लोग आगे बढ़ पाते हैं। अगर ह्यूमंस को थोड़े में ही संतोष हो जाए, थोड़े में ही रेस्ट मिल जाए, तो वो आगे क्यों काम करेगा।
इस पोएम की थीम रिलीजन और ह्यूमन नेचर है। चार स्टैंजा की पोएम है, फाइव लाइंस की। इसमें एलिट्रेशन है, मेटाफर है, पर्सोनिफिकेशन है, इमेजरी है। इसकी rhyme scheme A B A B A है। पुली, पुली का अभी तक तो मतलब समझ में आ गया होगा, पर इसका जनरल टर्म्स में मतलब क्या होता है, ये एक मशीनरी टाइप की होती है जिसमें एक रस्सी के थ्रू कुछ खींचते हैं हैवी वेट लिफ्टिंग के लिए, मैनुअल लेबर के साथ।
ओके, तो ये पोएम यहीं पे कंप्लीट हो गई। जैसा भी लगा है कमेंट करके बताओ, अच्छा लगा है तो लाइक करो। Thanks for watching, see you next time. और वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लो। Bye bye.